नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं ITI technical information YouTube channel पे। तो दोस्तों, नेशनल कोल्डफील्ड लिमिटेड ने अपने वेबसाइट को अपडेट किया है। तो चलिए हम नेशनल कोल्डफील्ड लिमिटेड के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। यहीं पे आप जैसे ही कैरियर में जाते हैं तो आपको एक अपडेट दिखेगा। तो चलिए कैरियर में यहाँ पे आ गए हैं। कैरियर में आप जैसे ही आते हैं तो ये आपको भर्ती पे क्लिक कर लेना है। भर्ती पे क्लिक करते हैं तो आप नीचे जैसे ही आएंगे तो आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन रिगार्डिंग दिया गया है, regarding extended time schedule for submission online application, online माध्यम से फॉर्म सबमिट करने हेतु विस्तारित समय अंतराल के संबंध में, मतलब कि जो फॉर्म फरवरी में, तो इस पर क्लिक करके हम इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं। चलिए डाउनलोड कर लिए हैं। अब देखिए ये NCL जो है मिनी रत्ना कंपनी है, जो इसका जो डेट अपडेट किया गया है वो दस सात दो हज़ार बीस। तो देखिए ये सूचना क्या है, विषय ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म सबमिट करने हेतु विस्तारित समय अंतराल, यानी कि ये जो है ऑनलाइन जो फॉर्म है उसको एक्सटेंड किया गया है, उसके बारे में डेट दिया गया है। तो यहाँ लिखा गया है कि पूर्व में ऑनलाइन आवेदन जमा करने के लिए अतिरिक्त समय अंतराल के संबंध में निर्गत सूचना क्रमांक 208 25 3 2020 के संदर्भ में संदर्भित रोजगार अधिसूचना के अनुरूप विभिन्न पदों के लिए आ, आवेदन पत्र प्रस्तुत करने के लिए ऑनलाइन विंडो खोलने की विस्तारित समय सारणी, मतलब कि जो पहले फॉर्म अप्लाई हुआ था वो क्लोज हो गया था और उसी को अपडेट किया गया, फिर से ऑनलाइन मांगा गया है। तो देखिए क्या-क्या इसमें कहा गया है कि employment notice referenced notified post, ये कौन-कौन सा एडवर्टाइजमेंट नंबर है, नोटिफिकेशन नंबर वो दिया गया है। और यहाँ schedule of opening the online application window, मतलब कौन-कौन सा एप्लीकेशन जो है वो ए, मांगा गया है, कौन-कौन सा एप्लीकेशन के लिए खोला गया है। तो ये जो है सात बीस सात दो दो हज़ार बीस के लिए जो नोटिफिकेशन था उसको सत्रह जुलाई से तेईस जुलाई तक एक्सटेंड कर दिया गया है। उसी प्रकार एक सौ वन एट्टी सेवन जो डेट था वो बाईस दो दो हज़ार बीस को different position of H H H E M M operator उसको भी सत्रह जुलाई से तेईस जुलाई तक अपडेट कर दिया गया है।
और उसके बाद एक सौ अट्ठासी एक पोस्ट नंबर है जो एडमिन ग्रेड का है, अकाउंटेंट, उसका भी सत्रह जुलाई से तेईस जुलाई तक अपडेट कर दिया गया है। अब देखिए दोस्तों, एक मेन चीज़ क्या है कि कौन अप्लाई कर सकता है। जो डेट पहले अप्लाई करने का था कि आपका जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन उस डेट पे पूरा होना चाहिए था, वो दिया है। Circular date for determining eligibility as per concern notification. जो नोटिफिकेशन में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था और जो जिस डेट तक उसको क्वालिफाई करना था वही माना गया है। इसमें नीचे जैसे ही आते हैं तो आप देखेंगे, हालांकि उपरोक्त टेबल में कॉलम चार के तहत उल्लेखित विभिन्न अधिसूचनाओं में अधिसूचित मापदंडों के अनुसार उम्मीदवारों की पात्रता निर्धारित करने की अंतिम तारीख अपरिवर्तित रहेगी। मतलब वही बताया कि जो निर्धारित क्वालिफिकेशन जो है जब तक मांगा गया था वो वही रहेगा। इसमें कहा गया है कि जो उम्मीदवार संबंधित अधिसूचना के अनुसार महत्वपूर्ण तिथि पर पात्रता मापदंड पूरा कर रहे हैं लेकिन पूर्व में ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सके, उन्हें ऑनलाइन जमा करने की सलाह दी जाती है। नोट, जो पूर्व में आवेदन कर चुके हैं उम्मीदवारों को दोबारा आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। मतलब कि जो पहले इस पोस्ट के लिए इस के लिए अप्लाई कर लिए हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन, उन्हें अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है और पात्रता जो है पहले की तरह ही पूर्व के तरह ही निर्धारित है। तो आप यहाँ से N C L C I L dot in पर लॉगिन करके कैरियर भर्ती में जाकर यहाँ से क्लिक कर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये अप्लाई जो है सोलह सत्रह जुलाई से शुरू होगा। तो ये पहले कि आप किस प्रकार का नोटिफिकेशन था, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फिर से डेट खोला गया है, लिंक खोला गया है, खोला जा रहा है, तो जल्द से जल्द आप आवेदन कर दीजिए। काफ़ी कम समय फिर से आवेदन करने का समय दिया गया है। तो चलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आईटीआई से जो भी जानकारी हो आपको सबसे पहले मिले। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में।